किसान एवं बागवान साथियों, नमस्कार। तो आज मैं कर रहा हूँ अपने एप्पल orchard में monitoring और इसमें देख रहा हूँ मैं कहीं root borer sorry stem borer stem borer check कर रहा हूँ, कहीं पर स्टेम बोरर तो नहीं लगा हुआ है। तो मुझे फ़िलहाल अभी दो प्लांट्स मिले हुए हैं जिसमें कि स्टेम बोरर की दिक्कत सामने आई तो आप लोग भी पहचान करें कि किस तरीके से स्टेम बोरर लगता है, क्या उसकी पहचान है। तो ये आप देखिएगा, इस तरह से जाला अगर आपके प्लांट के तने के पास बना हुआ है तो आप समझ लेना कि ये स्टेम बोरर के लक्षण है। और मैं इसको भी निकाल देता हूँ। तो ये देखिएगा, अंदर से इसने पूरा बुरादा कुरेद करके बाहर रख दिया है, जिस जो इसके अंदर लकड़ी की जो गिरी होती है, इसको रिंग बोरर भी हम कहते हैं। ये पहले रिंग बना लेता है, ये देखिएगा, ये कट करके रिंग बना रखा है और फिर यहाँ पर ये अंदर घुसा। तो जो तो छोटे पौधे होते हैं, बिल्कुल छोटा जो प्लांट होता है, न्यू प्लांट है, वो तो बिल्कुल सूख जाएगा, नीचे गिर जाएगा। और लेकिन जो थोड़े से मोटे हैं तो उतना मोटा तो ये भी नहीं हुआ है अभी मेरे पास। तो इसका treatment मैं जल्दी से जल्दी बता देता हूँ आपको, क्योंकि इतना समय नहीं होता है मेरे पास। तो इसके लिए हमें सबसे पहले ज़रूरत होती है इस तरह की वायर आपने लेनी है। ये आप जैसे देख पा रहे होंगे, ये वेल्डिंग वायर है। तो क्या करना है, पहले इस वायर को इसके अंदर इंसर्ट करना है। लक्षण तो आप पहचान गए होंगे, तो आप जल्द से जल्द monitoring करें। इस महीने ये बहुत तेज़ी से फैलता है और दो चार दिन में ही बहुत ज़्यादा ये नुकसान कर जाता है। तो अभी देखते हैं। तो इस तरीके से ये जैसे आप देख पा रहे हैं, इसके अंदर ऐसे इंसर्ट करनी है। तो जैसे ही ये इस सुई के संपर्क में बोरर आएगा, निकाल तो हम नहीं सकते हैं, तो इस तरीके से आपने अप डाउन करना है। थोड़ा जूम में कर लेता हूँ इसको ऐसे। तो इसमें क्या होगा, पानी सा जब निकलने लग जाएगा ना, तो आपको लगेगा कि बोरर बोरर में चुभ रहा है। अभी अंदर से पच पच की आवाज़ आ रही है, जैसे आप देख रहे हैं ना, ये पानी सा अंदर से निकल रहा है बाहर को। तो शायद मुझे लग रहा है कि ये जो बोरर है, इस तार की जो आगे की नोक है इसके संपर्क में आया और ये अब मर गया। जैसे आप देख सकते हैं ये पानी सा निकल गया है, इसके संपर्क में आया तो ये आ, आप देख सकते हैं ये पूरा पानी बाहर की तरफ निकल गया है। और ये तो ये बोरर, ये देखिएगा तो बोरर ये लगभग सुई के नोक में आकर के मर गया है। वैसे तो हम अहिंसा का पालन करते हैं, हिंसा नहीं करते हैं, लेकिन ये मजबूरी है, अगर हम इसको नहीं मारते तो ये पूरा पौधा मार देता। और इसके बाद आपने क्या करना है, अगर फिर भी अंदर रह गया होगा तो इस तरह का एक सुई लेनी है, नीडल, जैसे आप देख पा रहे हैं ये है मेरे पास नीडल, और इसमें मैंने थोड़ा सा पेट्रोल ला रखा है। बहुत कम पेट्रोल डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है, वरना ये स्किन को भी बर्न कर देता है। तो अब मैंने नीडल और ये जो इंजेक्शन है पूरा भर दिया है, इतना सा भर दिया है, थोड़ा सा डाल दिया है मैंने। अगर ज़्यादा इसमें पेट्रोल में डालूंगा तो ये स्किन को बर्न कर देगा, तो नहीं तो क्लोरोपाइरीफॉस को पानी में मिला करके आप इस होल के अंदर डाल दें और पीछे से आप मिट्टी इसमें लगा दें ताकि जो इसकी जो सुगंध है इसके अंदर ही घूमती रहे। वैसे तो मैंने इसको मार दिया है इस बार की सहायता से, तो ये आप देखिएगा। अब ये जैसे आप देख पा रहे हैं ना, पेट्रोल सारे में बाहर की तरफ आ गया है, तो ये बाहर की जो स्किन है इसको बर्न कर देता है। बाहर का जो ये पेट्रोल जितना भी बाहर गिरा हुआ है तो इसको आपने साफ कर देना है। जो बाहर का जो पेट्रोल है इसको मैं मिट्टी की सहायता से पूरा साफ कर दूंगा ताकि बाहर की जो स्किन है बर्न ना हो। और ये होल बिल्कुल मिट्टी से बंद कर देना है, या आप पॉलीथीन भी यहाँ पर कर सकते हैं। तो ये मैंने यहाँ पर मिट्टी पूरी तरह से लगा दी है और अब जो पेट्रोल की जो स्मेल है ये बाहर नहीं आएगी और ये अंदर ही इसमें घूमेगी और उससे जो है कीड़ा मर जाएगा अगर बचा होगा अंदर। वैसे तो मैंने इसको बाहर की सहायता से डेड कर दिया है। तो उम्मीद करता हूँ आपको स्टेम बोरर की पहचान आपके समझ में आ गई होगी और इसका इलाज भी आपने अच्छे से सीख लिया होगा। Thank you.